Chopra NEET information YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, टॉप मेडिकल कॉलेज की लिस्ट तो आपको कहीं भी देखने को मिल जाएगी, मगर आप अगर टॉप Dental College सर्च कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि अथेंटिक इंफॉर्मेशन मिलना मुश्किल है। इस Video में मैं आपको टॉप 20 Dental College के बारे में बताऊंगा जो बिल्कुल अथेंटिक होगा। अगर आपको बाय the way MBBS नहीं मिल पाए तो आप इन टॉप Dental College में एडमिशन लेकर बीडीएस कोर्स कर सकते हैं। मैंने ये tuition fees, एजुकेशन फैकल्टी और प्रीवियस ईयर में स्टूडेंट को दिए गए प्रेफरेंस को देखते हुए तैयार की है। इसमें मैंने एक्सपेक्टेड Cutoff 2020 के बारे में भी जानकारी दी है। हालांकि रैंक आने से पहले ये प्रेडिक्ट करना मुश्किल है, फिर भी आपको एक आइडिया इससे हो जाएगा। बीडीएस की काउंसलिंग के बारे में आप और जानकारी चाहते हैं तो मैंने इसके लिए सेपरेट बुक लिखी है। इसके अलावा आप all India quota, state quota, BMS, veterinary के बारे में भी हमारी बुक से जानकारी ले सकते हैं। इसमें मैंने सीट, फीस और Cutoff के बारे में समझा रखा है, तो इसको आप हमारे इस Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी website W W W dot chopra education dot com से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो Video में बताते हैं आपको Cutoff के बारे में और टॉप 20 Dental College के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करें Maulana Azad Dental College New Delhi में। टॉप Dental College होने के कारण इसकी Cutoff 590 marks general category की जा सकती है और 588 मार्क्स ओबीसी कैटेगरी की जा सकती है। इसकी tuition fees 4120 rupees per year है। मैं आपको यहाँ एक चीज क्लियर कर देना चाहता हूं कि जिन कैंडिडेट को लास्ट Cutoff पर एमबीबीएस मिलता है वो last Cutoff, last rank वाले स्टूडेंट एमबीबीएस को छोड़कर मौलाना आजाद में बीडीएस लेते हैं। ये एक दो बच्चे होते हैं, क्योंकि जो लास्ट एमबीबीएस होता है उस कॉलेज की फीस 5 लाख पर ईयर, यानी कि राजा मुत्तैया जैसी मेडिकल कॉलेज मिलती है और उसकी फीस 5 लाख रुपए होने के कारण वो एमबीबीएस में एडमिशन नहीं लेकर मौलाना आजाद जैसे इंस्टीट्यूट से बीडीएस करना ही अच्छा समझते हैं, क्योंकि वो इतनी फीस अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। प्रीवियस ईयर में भी ऐसा ही हुआ था, एमबीबीएस की कुछ रैंक इस स्टूडेंट से डाउन गई थी, लेकिन ये स्टूडेंट एमबीबीएस के लास्ट कॉलेज में इसलिए एडमिशन नहीं ले सका क्योंकि उस कॉलेज की फीस काफी ज्यादा थी। इसके बाद में बात करें हम ESIC Dental College New Delhi की, तो इसकी tuition fees one lakh twenty thousand है, हॉस्टल फीस इसकी 200 पर मंथ है। Cutoff की बात करें तो जनरल कैटेगरी की 585 मार्क्स Cutoff रह सकती है, ओबीसी की 580, एससी की 465, एसटी की 445 मार्क्स कट ऑफ रह सकती है। Jawaharlal Nehru institute of dental sciences Imphal की बात करें तो इसकी फीस 9200 होगी और हॉस्टल फीस इसकी 2000 होगी। इसके बाद इसकी कट ऑफ की बात करें तो जनरल कैटेगरी की 582, ओबीसी की 578, इसमें एससी की 455, एसटी की 445 कट ऑफ रह सकती है। बात करें हम RUHS dental college Jaipur की तो इसकी फीस 31,000 रुपीज है, hostel fees 2250 rupees per month है इसकी। कट ऑफ की बात करें तो जनरल कैटेगरी की 585 मार्क्स, एससी कैटेगरी की 535 मार्क्स कट ऑफ रह सकती है। वर्धमान Dental College वर्धमान की बात करें हम तो इसकी फीस 7800 रुपीज है। कट ऑफ की बात करें तो इसमें 580 जनरल के लिए, एससी के लिए 460, एससी के लिए सॉरी एसटी के लिए 450 मार्क्स कट ऑफ इसमें रह सकती है। गवर्नमेंट Dental College अलापुझा की बात करें इसमें तो tution fees इसकी 23,000 ईयरली है, हॉस्टल फीस 4,000 रुपीज है। कट ऑफ की बात करें तो जनरल कैटेगरी की 582, एससी 460, एसटी 450 मार्क्स पर कट ऑफ रह सकती है। इसके बाद में हम बात करें गवर्नमेंट Dental College पटियाला की तो फीस इसकी 80,000 पर ईयर है, हॉस्टल फीस 3008 रुपीज है। कट ऑफ इसकी जनरल कैटेगरी की 582, एससी की 460 मार्क्स कट ऑफ रह सकती है। इसके बाद में हम के KGMU Dental College Lucknow की बात करें, ये है faculty of dental sciences Lucknow है, केजीएमयू का कॉलेज है ये। इसकी tuition fees 52,600 rupees yearly है, हॉस्टल फीस 2400 रुपीज है। कट ऑफ की बात करें तो जनरल कैटेगरी की 578, एससी की 475, एसटी की 440 मार्क्स कट ऑफ रह सकती है इसमें। Pandit BDS dental college Rohtak की बात करें इसमें तो इसमें total 52,170 rupees yearly fees है, hostel fees 23,050 rupees yearly hostel की फीस है। कट ऑफ की बात करें तो जनरल कैटेगरी की 577 मार्क्स, एससी कैटेगरी की 470 मार्क्स, एसटी कैटेगरी की 430 मार्क्स कट ऑफ रह सकती है। बात करें हम IMS institute of medical sciences BHU की डेंटल की तो इसकी फीस 29,874 रुपीज है, हॉस्टल फीस 189 रुपीज है। कट ऑफ की बात करें तो जनरल कैटेगरी की 580 मार्क्स, ओबीसी की 570 मार्क्स, एससी की 455, एसटी की 435 मार्क्स कट ऑफ रह सकती है।
दोस्तों, इसमें जो आईपीयू सॉरी जो बीएचयू की कट ऑफ है तो इसकी चार राउंड की काउंसलिंग होती है। इसमें इसमें मॉपअप टू तक राउंड की काउंसलिंग होती है, तो बच्चे दूसरी जगह अपने स्टेट वगैरह में एडमिशन ले लेते हैं, इस कारण इसकी कट ऑफ थोड़ी सी डाउन जाती है, लेकिन ये टॉप का इंस्टीट्यूट है। इसके बाद में हम बात करें पीडीसी एंड हॉस्पिटल पटना की, तो इसमें tution fees इसकी four thousand rupees, hostel fees three hundred rupees है। कट ऑफ इसकी five seventy five general marks से जा सकती है। इसके बाद एससी कैटेगरी की 470 मार्क्स पर कट ऑफ जा सकती है इसकी। इसमें कॉलेज ऑफ डेंटिस्ट्री इंदौर की बात करें हम तो इसमें टोटल जो tution fees है वन लाख रुपीज होगी, हॉस्टल फीस 1500 होगी। इसमें जनरल कैटेगरी के लिए कट ऑफ जा सकती है 575 मार्क्स, एससी के लिए 490 मार्क्स कट ऑफ जा सकती है। इसमें गवर्नमेंट Dental College मुंबई की बात करें हम इसमें तो tution fees इसकी 75,600 tution fees है इसकी, हॉस्टल फीस 333 रुपीज है। कट ऑफ की बात करें तो जनरल के लिए 574 मार्क्स, एससी के लिए 450 मार्क्स, एसटी के लिए 430 मार्क्स कट ऑफ रह सकती है इसमें। इसके बाद में गोवा Dental College गोवा की tuition fees 96,490 rupees है, हॉस्टल फीस 800 है इसमें। कट ऑफ की बात करें तो 575 मार्क्स पर जनरल कैटेगरी, एससी 460 और एसटी 430 मार्क्स पर कट ऑफ रह सकती है। डेंटल रिम्स रांची की बात करें तो इसकी tuition fees six thousand rupees है, हॉस्टल फीस 3000 मंथली है इसमें। इसके बाद एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है जनरल की 572, एससी की 455 मार्क्स। इसके बाद में हम बात करें गवर्नमेंट Dental College कोडी कोजी कोडे की, सॉरी कोझिकोडे की, तो इसमें tuition fees 27,500 है, हॉस्टल फीस 5000 रुपीज है। कट ऑफ रह सकती है इसकी जनरल कैटेगरी की 573 मार्क्स, इसके बाद एससी की 460 और 435 मार्क्स एसटी कैटेगरी की कट ऑफ रह सकती है। Government dental college Shimla tuition fees 37,000, cut off की बात करें तो जनरल की 570, एससी की 450 और एसटी की 440 कट ऑफ रह सकती है। इसके बाद में हम अमृतसर की बात करें, गवर्नमेंट Dental College पीबी है, इसकी बात करें तो tution fees 80,000 है, हॉस्टल फीस ये 35,000 ईयरली है इसका। इसके बाद में कट ऑफ की बात करें तो जनरल कैटेगरी की 572 मार्क्स, एससी की 455, एसटी की 430 मार्क्स कट ऑफ रह सकती है। अब बात करें हम गवर्नमेंट Dental College बेंगलोर की, तो tuition fees fifty three thousand six hundred fifty rupees है। Hostel fees one thousand five one thousand five hundred rupees है। कट ऑफ की बात करें तो जनरल फाइव सेवेंटी टू, इसमें S C four sixty five marks, S T four double five marks cut off रह सकती है। अब बात करें हम गवर्नमेंट Dental College विजयवाड़ा की, तो tution fees वन इसमें टेन थाउजेंड रुपीज़ होगी, hostel fees three thousand twenty five rupees होगी। एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करें तो ये five seventy two marks general category के लिए, एससी के लिए फोर सेवन जीरो मार्क्स रह सकती है, एसटी के लिए फोर सिक्सटी फाइव मार्क्स रह सकती है। दोस्तों रैंक आने से पहले ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ का ये अनुमान ही है, ये एग्जैक्ट जा भी सकती है या नहीं भी जा सकती है, ये तो रैंक आने के बाद ही पता लगेगा, लेकिन आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा इसके बारे में। बीडीएस की काउंसलिंग के बारे में जानकारी के लिए मैंने सेपरेट बुक लिखी है। इसके अलावा आप all India quota, state quota, BMS, veterinary के बारे में भी जानकारी हमारी बुक से ले सकते हैं। इसमें मैंने सीट, फीस और कट ऑफ के बारे में समझाया है, तो आप इसको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी website W W W dot chopra education dot com से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों मिलेंगे नई अपडेट के साथ में नई जानकारी में, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।